Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे Polygon के प्रश्न, बहुभुज के प्रश्न देखेंगे और आपको अच्छे से मालूम है कि ये चैप्टर कितना बढ़िया है और कितना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, एक समबाहु बहुभुज के सभी अंतः कोणों का योग उसके सभी बाह्य कोणों के योग का दोगुना है, यह बहुभुज है। अष्टभुज है कि नवम भुज है, षष्ठभुज है या फिर इनमें से कोई नहीं है। देखिए यहाँ पर मैं सबसे पहले जो योग वाला फॉर्मूला है उसे लिख देता हूँ, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी। ठीक है, ये योग का फॉर्मूला है और सभी अंतः कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, याद रखिएगा। अब इसमें अगर प्रत्येक की बात करें, मेरी बात सुनिए, अगर प्रत्येक की बात करें, हर एक की बात करें तो उसे हम क्या करेंगे, एन से डिवाइड कर देंगे। अगर प्रत्येक की बात नहीं करेगा तो फिर एन से डिवाइड नहीं करेंगे। ठीक है, एन से डिवाइड नहीं करेंगे। क्लियर है इतनी बात। अब कह रहा है कि सभी बाह्य कोणों के, बाह्य कोणों का मान कितना होता है, तीन सौ साठ, अंतः कोणों का मान एक सौ अस्सी, बाह्य का तीन सौ साठ। बाह्य कोणों का दो गुना है, बाह्य कोणों का क्या है, दो गुना है, तो इसका बाह्य कोणों का दो गुना कर दो। ठीक है, अब ये बहुभुज कैसा है ये बताना है आपको, बता देंगे। देखिए सीधा सीधा कट रहा है, एक सौ अस्सी से तीन सौ साठ दो बार में कटेगा। यहाँ पर क्या बचा, एन माइनस टू बराबर दो कमल पे दो से करेंगे चार, एन बराबर ये माइनस का दो इधर आके प्लस का दो, तो चार और दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। एन का मान कितना निकल के आ गया, छः निकल के आ गया। तो छः का मतलब क्या है, ये षष्ठभुज है, छः भुजाओं वाला। क्लियर होगी बात। उम्मीद करूंगा कि सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया है। अगर नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आगे और भी प्रश्न देखते रहिए, सभी को प्रश्न अच्छे से समझ में आएंगे। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि एक समबाहु बहुभुज का प्रत्येक अंतः कोण इसके बाह्य कोण का ग्यारह गुना हो तो इस बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी। मैंने पहले ही दोस्तों आपको फॉर्मूला यहाँ पर बता दिया है, क्या होता है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी। ठीक है, योग का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर बता दिया। और अंतः कोण क्या होता है, एक सौ अस्सी। अब प्रत्येक का मैंने मतलब क्या बताया, अगर प्रत्येक कहा जाएगा तो एन से डिवाइड करेंगे, प्रत्येक का मतलब हर एक होता है तो उसके लिए एन से डिवाइड करेंगे। और बाह्य कोण का, भाई बाह्य कोण कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है, ये भी मैंने बता दिया। तो बाह्य कोण का ग्यारह गुना है तो इसको ग्यारह गुना कर दीजिए आप, तो इस बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी। ठीक है, अब यहाँ पर भी एन से डिवाइड करेंगे क्योंकि हर एक का पूछ रहा है, प्रत्येक का पूछ रहा है, तो प्रत्येक के लिए मैंने पहले ही बता दिया एन से डिवाइड करना है। क्लियर है, कटा लीजिए, आपके प्रश्न का आंसर यहाँ पर आ जाएगा। देखिए हमसे एक गलती यहाँ पर क्या हो गई मैं आपको बताता हूँ। मैंने आपको बताया कि बाह्य कोण क्या होता है, तीन सौ साठ होता है, और हमने यहाँ पर एक सौ अस्सी लिख दिया।
ठीक है, अंतः कोण का योग 180 होता है, बाह्य कोण का 360 होता है। और हमने गलती में जल्दी जल्दी से 180 लिख दिया, लेकिन आप गलती मत करना। अब 180 से ये 360 दो बार में पूरा पूरा कट जाएगा, एन से एन कट जाएगा, यहाँ पर बचा क्या, एन माइनस टू बराबर का ग्यारह दूने का बाईस। ठीक है, अब एन बराबर ये माइनस का दो इधर आके प्लस का दो हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, बाईस में प्लस का दो जुड़ जाएगा तो चौबीस हो जाएगा। एन का मान कितना निकल के आ गया, चौबीस निकल के आ गया। चौबीस कहाँ दे रखा है, डी ऑप्शन में। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से क्लियर हो गया, किसी को भी प्रश्न में यहाँ कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है, सभी अंतः कोणों का योग 180 और बाह्य कोण का योग 360 होता है, इस बात को याद रखना। अंतः कोण के योग का फॉर्मूला मैंने यहाँ पर लिख दिया है, अगर प्रत्येक की बात करेगा तो एन से डिवाइड करेंगे। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक समबाहु बहुभुज के सभी अंतः कोणों का योग 1080 है, इस बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी? फॉर्मूला आपको पता है, अंतः कोण के योग का फॉर्मूला क्या होता है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी। ठीक है, अब जो अंतः कोण का योग है वो कितने के बराबर दे रखा है, वो दे रखा है एक हज़ार अस्सी के बराबर। तो बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी? अगर इसमें प्रत्येक की बात करता तो एन से डिवाइड कर देते, लेकिन प्रत्येक की बात नहीं की तो नहीं करेंगे। क्लियर इतनी बात। अब देखिए जीरो से तो जीरो कट जाएगा, ठीक है, अठारह से एक सौ आठ छः बार में कट जाएगा। क्लियर है। अब इधर क्या बचा, एन माइनस टू बचा बराबर, इधर क्या बचा, छः बचा। अब देखिए ये माइनस का दो इधर जाके प्लस का दो, तो प्लस का छः प्लस का दो प्लस का आठ, तो एन का मान कितना निकल के आ गया, आठ निकल के आ गया। तो आठ का मतलब क्या है, भुजाओं की संख्या कितनी होगी, आठ होगी। पहला ऑप्शन सही। आठ भुजाओं वाला क्या होता है, एक अष्टभुज होता है। उम्मीद करूंगा कि सभी को बात अच्छे से क्लियर हो गई, किसी को कोई समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी समबाहु बहुभुज का प्रत्येक अंतः कोण का समबाहु षष्ठभुज के प्रत्येक अंतः कोण का नौ बट्टे आठ हो तो इसमें भुजाओं की संख्या पूछ रहा है कितनी होगी। देखिए मैंने यहाँ पर फॉर्मूला आपको बता दिया है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी। ठीक है, सभी अंतः कोण का योग का ये फॉर्मूला है। अगर प्रत्येक की बात करेगा तो मैंने क्या बताया, एन से आप डिवाइड कर देंगे। क्लियर है इतना। पहले इतने को ही सॉल्व करेंगे क्योंकि हमें एन का मान दे रखा है षष्ठभुज छः, एन का मान हमको दे रखा है, निकालना नहीं है, दे रखा है यहाँ पर। तो एन का मान छः है, छः में से हम दो को घटा देंगे, एक सौ अस्सी।
क्लियर। और एन का मान हमको पता है कितना है, छः है। अब मैं छः से कटा दूंगा, छः त्रिक का अठारह, एक एक जीरो, तीस बार में। क्लियर। छः में से दो जाएगा, चार बचेगा, और चार गुने तीस कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। इतना क्लियर हो गया। अब देखिए, अब आगे पढ़ते हैं। प्रत्येक अंतःकोण का फॉर्मूला आप जानते हैं, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी, और प्रत्येक की बात करेगा तो एन से डिवाइड करेंगे। क्लियर है, इतना किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई समस्या नहीं। अब हमने पहले सॉल्व कर लिया इसको, तो कितना है इसका मान एक सौ बीस निकल के आया। इसके पूरे को हमने एक बार पहले यहाँ पर सॉल्व कर लिया है, तो इसका पूरे का मान कितना निकल गया, एक सौ बीस आया, तो एक सौ बीस के बराबर होगा। ठीक है, इसके बराबर हो जाएगा। तो कोण का कितना है, नौ बट्टे आठ है। कितना है भाई, नौ बट्टे आठ है, तो नौ बट्टे आठ, आठ से एक सौ बीस को कटाएंगे तो ये पंद्रह बार में कटेगा। ठीक है, नौ से कटाएंगे, नौ दूनी का अठारह, एक एक जीरो बीस बार में कटेगा। पाँच त्रिक का पंद्रह, पाँच चौके बीस कटेगा। अब चार कमल पे एन से करेंगे, ये चार एन हो जाएगा। चार कमल पे दो से करेंगे, चार दूनी का आठ हो जाएगा बराबर। अब ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो एन कमल पे तीन से करेंगे तो ये थ्री एन हो जाएगा। चार N three N, three N इधर लेके आऊँगा तो ये प्लस का है, इधर आके माइनस का, तो चार एन में से थ्री एन घटेगा, एन बचेगा। ये माइनस का आठ बराबर के इधर लेके जाऊंगा तो प्लस का आठ, तो एन का मान आठ निकल के आ गया। तो इसमें कितनी भुजाएं हैं, आठ भुजाएं हैं। डी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करूंगा कि इन प्रश्नों में अब आपको कोई गलती नहीं करनी है, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी समबाहु अष्टभुज के प्रत्येक अंतःकोण तथा बाह्य कोण का अनुपात है। अच्छा प्रश्न है ये आपका, ठीक है। अब आपको बहुत अच्छे से एक बात पता है कि प्रत्येक अंतःकोण का योग कितना होता है, एन माइनस टू इंटू एक सौ अस्सी, यही होता है। अगर प्रत्येक की बात करेंगे, ठीक है, प्रत्येक की बात करेंगे तो बट्टे में क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। ये बात आपको अच्छे से मालूम है, बट्टे में क्या आ जाएगा, एन। अब यहाँ पर यह है कैसा, समबाहु अष्टभुज है। समबाहु अष्टभुज का मतलब एन का मान आपको आठ दे रखा, अष्टभुज का मतलब ये आठ भुजाओं वाला है, तो एन का मान आठ आ गया, ठीक है। अब इसको तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है, तरीके से इस प्रश्न को हम सॉल्व कर लेंगे, आपके प्रश्न का आंसर आ जाएगा चुटकियों में। देखिए कैसे, फॉर्मूला यहाँ पर है। अब मैं यहाँ पर देखिए, अंतःकोण, अंतःकोण कितना होता है, अंतःकोण का योग एक सौ अस्सी होता है, ठीक है। और यहाँ पर बाह्य कोण भी कहा गया है, और बाह्य कोण का योग तीन सौ साठ होता है, मैंने आपको पहले ही बता दिया।
अंतः कोण का योग 180, ये तो पूरा फॉर्मूला है, ठीक है, अंतः कोण का। अंतः कोण 180 होता है, बाह्य कोण 360 होता है, बाह्य कोण 360। और n का मान हमारा 8 है, मतलब ये एक अष्टभुज है तो 8 है, तो बाह्य कोण में 8 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है, कितनी बार जाएगा, आठ चौके बत्तीस, चालीस, आठ पंजे चालीस, पैंतालीस बार में जाएगा। क्लियर है। अब हमें करना क्या है, 180 में से माइनस कर देंगे इस 45 को, हमें निकालना है अनुपात, ठीक है, अनुपात निकालना है इंटरनल और एक्सटर्नल का। इंटरनल मतलब अंतः कोण, एक्सटर्नल मतलब बाह्य कोण का हमें अनुपात निकालना है। तो 180 में से 45 को घटा दूंगा, ये 135 आ जाएगा। और यहाँ पर हमारा बाह्य कोण कितना निकल के आया, 45 निकल के आया, 45 लिख देंगे। अगर ये कट के छोटा हो जाएगा तो कटाएंगे बिल्कुल, 45 एकम 45, 45 त्रिक का 135, तीन अनुपात एक आ जाएगा, तीन अनुपात एक दे रखा है डी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर हुई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक षष्ठभुज में कितने विकर्ण होते हैं? भाई यहाँ पर पूछ रहा है विकर्ण, तो विकर्ण निकालने की मैं यहाँ पर फॉर्मूला बताऊंगा आपको। विकर्ण की संख्या कैसे निकाली जाती है मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। विकर्ण की संख्या आपको पता करनी है। विकर्ण की संख्या बराबर फॉर्मूला होता है n into n minus three divided by two. याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में। अब n का मान क्या है, षष्ठभुज है तो n का मान छः हो गया, ठीक है, इंटू n का मान छः है, n में से घटा देंगे तीन को, भाई n का मान आपका छः है, छः में से तीन को घटा देंगे तो तीन ही रहेगा, डिवाइडेड बाई टू। दो से कटा दो छः को, तीन बार में जाएगा, तीन त्रिक का कितना हो जाएगा ये नौ। तो कितने विकर्ण होते हैं, नौ विकर्ण होते हैं। सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। क्लियर हुई बात, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या यहाँ पर नहीं होने वाली। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक डेकागन में कितने विकर्ण होते हैं? विकर्ण की संख्या पूछ रहा है, तो विकर्ण की संख्या निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको अभी अभी बताया है। विकर्ण की संख्या आपको पता करनी है, मैंने अभी अभी फॉर्मूला बताया, n into n minus three divided by two. अब n का मान कितना है, पिछले प्रश्न में तो षष्ठभुज कहा गया था तो n का मान छः हो गया, लेकिन यहाँ पर डेकागन कहा गया है। डेकागन का मतलब क्या होता है? डेकागन का मतलब होता है दशम भुज, दस भुजाओं वाला, ठीक है, दशम भुज। तो n का मान दस हो गया, n का मान दस है, दस में से तीन घटा देंगे सात हो गया, बट्टे में दो, ठीक है। दो से घटाएंगे दस को पाँच बार में कटेगा, पाँच सत्ते कितना जाएगा पैंतीस। तो एक डेकागन में कितने विकर्ण होते हैं, पैंतीस विकर्ण होते हैं। पैंतीस आपके प्रश्न का सही आंसर है। और इस बात को याद रखिएगा, डेकागन कहा गया है तो इसमें दस भुजाओं वाला है ये दशम भुज, ठीक है। तो कितने विकर्ण होते हैं, पैंतीस। सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न अच्छे से क्लियर हो गया, किसी को भी प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।